परी मैं जानती हूँ तुझी जू से बहुत प्यार करती है फिर अपनी जगा देने की कोशश क्यों कर रही है मुझे तो जानती है ना मुझे मैंने दुनिया की परवा कभी नहीं की है अगर किसी ने कुछ कहा या इस बच्चे को ताना भी मारा ना तो मुझ नोच रूँगे और यहां पर नीती बोल भी रही है कि इसी दिन ना परी की शादी हुई थी और देखो अब एक साल बीद गया है और और इसी दिन में अपने राजीव के साथ शादी कर रही हूँ नीती ना मेरा जानती है ना मुझे दुनिया को आग लगा दूगी मैं हो मेरी जान तू ना मेरी फिकर करना छोड़ दे और जाकर रेस्ट कर ले मैं ठीक हूँ तो राजीव से शादी कर ले प्लीज तो यहां पर वही सेम डेट है कि जिस दिन परी और राजीव की शादी हुई थी अब नीती और राजीव की शादी हो रही है एक साल बात फिर वही बात क्यों अपनी पागल हो जाएकै कि इस बच्ण के बारे में सोझा आर इसका क्या होगा कम से कम अब यह इस बच्छा कर लेकिन हैं आचानक अब श्रुडख को nep relating oppi कि सामने रही जिस में हम देखतें में तरडिए और और वह सारी चीजे आ ड जाती है पहले जब गुर्वेंदर को में चली गई थी और कौन था जिसने गुर्वेंदर को ढखा भी दिया था परी ने देखा भी था उस टाम के कोई तो था और नीती अचानक से आ भी गई थी लेकिन यहां पर नीती नहीं फस पाई थी नीती बच गई थी बड़ अब जो वीडियो सामने आ जाता है ना तो अचानक से परी भाक्ती भाक्ती आती है और रोग देती है पीच में फेरे अब भई जैसे फेरे रुख जाएंगे तो क्या रियक्शन होगा राजीव का नीती का गुर्वेंदर का यह तो माने वाले एपिसोड में ही देखेंगे लेकिन आप कुछ बताईए आपको परनीती के एपिस चोड़ी में रही है राजीव का यहां पर परी के बीच बीच में आ जाती है राजीव परी के बीच में जिस तरीके का प्रोमो आ रहा है उसे देखकर लग रहा है कि राजीव की नीती की साथ शादी नहीं होगी और यहां पर नीती हो जाएगी सब घरवालों के सामने एक् झाल झाल झाल